Ji dear students, Constitution of Malaysia page number 349, page number 349 है। लास्ट लेक्चर में स्टूडेंट्स हम लोग पढ़ रहे थे अबाउट इलेक्शंस और ये पार्ट एट इलेक्शंस के हवाले से कि आपकी जो इलेक्शन है वो कैसे कंडक्ट करवाया जाता है, कौन इलेक्शंस को जो है वो कंडक्ट करता है और प्रोसेस क्या है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स और लेजिस्लेटिव असेंबलीज की जो आ, उसकी जो इलेक्शंस हैं वो कौन कंडक्ट करवाता है, उसमें इलेक्शन कमीशन का क्या रोल है, ये तमाम चीज़ें जो थी उनके पास कितने इख्तियारात हैं इलेक्शन कमीशन के पास और फेडरल का क्या सिस्टम है, ये तमाम चीज़ें हम लोगों ने जो था वो स्टडी किया था। और आज पेज नंबर 349 है, इससे हम लोग इसका ये एक आधा और पॉइंट करेंगे, उसके बाद फिर हम लोग नेक्स्ट स्टार्ट करेंगे। इसका थ्री फोर्टी नाइन पीसी टॉपिक का पॉइंट है सिक्स, थ्री फोर्टी नाइन पेज के ऊपर, उसको देखेंगे और एक आधा इसका कुछ और पॉइंट करके देन इसको हम लोग वाइंड अप कर देंगे। अच्छा जी, पॉइंट नंबर सिक्स है, इसको मैं रीड आउट करता हूँ। There shall be separate reviews under clause 2 for the states of Malaya and for each of the states of Sabah and Sarawak, and for the purpose of this part and the expression unit of reviews shall means for federal constituencies the area under reviews and for state constituencies the state and the expression states of Malaya shall include the federal territories of Kuala Lumpur, Labuan and Putrajaya. अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि अब अगर आप लोगों को थोड़ा पिछला लेक्चर याद होगा तो ज़्यादा आपको इजी हो जाएगा इसको सुनने को और समझने को। <clears throat> अगर आप लोग नहीं थे तो फिर मुश्किल हो जाएगा, आ, लेकिन सुने आपको आ, पता चल जाएगा कुछ ना कुछ। वो कह रहा है कि आ, जैसे मैंने बताया था कि जो इलेक्शन कमीशन है आ, वो कंडक्ट कराती है इलेक्शन, और इलेक्शन कमीशन के पास इख्तियारात होते हैं कि वो रिव्यू कर सकती है। रिव्यू से मुराद होती है जायज़ा ले सकता है अब हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के हवाले से, लेजिस्लेटिव असेंबली के जो मेम्बरान है या उसमें कुछ <clears throat> इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं वो मेम्बरान की तादाद या कुछ छोटी मोटी अगर कोई चेंजिंग करनी है तो वो कर सकते हैं, स्पेशली हल्का बंदियों के हवाले से। तो वो बात कर रहा है, कहते हैं कि यहाँ पे जो <clears throat> रिव्यू है वो कहता है सेपरेटली किया जाएगा। जो फेडरल कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं लाइक वफाकी जो हल्का बंदी हैं उनकी अलग से उनका रिव्यू होगा और जो uh, जो स्टेट्स हैं उनका अलग से होगा। इधर वो बात कर रहा है सबा एंड सरावक की, ये ये जो मलेशिया की जो है ये ईस्टर्न साइड की जो uh, ये स्टेट्स हैं, ठीक है, ईस्टर्न साइड ऑफ मलेशिया जो है वो ये इसमें ये आ जाते हैं सबा एंड सरावक। और आप देखते हैं जो मलाया जो जो <clears throat> कुआलालंपुर के साथ या जो दो स्टेट्स और हैं वो लेबोन और आपकी दूसरा है पुत्राजया। ठीक है, ये आपकी स्टेटस की प्रोनाउंसिएशन में थोड़ा बहुत कुछ हो सकता है फ़र्क, <clears throat> डिफरेंट तरह से कोई ना कोई प्रोनाउंस करता है। बहरहाल ये आपकी कुआलालंपुर के साथ, ये फेडरल के साथ ये दो रियासतें हैं। तो कह रहे हैं इनके अंदर जो इसका रिव्यू है वो डिफरेंट डिफरेंट इनका रिव्यू होगा। लाइक इनकी जो हल्का बंदियों के हवाले से जो वफाकी और जो रियासती जो हल्का बंदियाँ हैं उनका जो है <clears throat> differently जायज़ा लिया जाएगा। ठीक है जी। अच्छा, आगे इसका जो सेवन पॉइंट है ये काट दीजिए और एट नाइन छोड़े क्योंकि पिछले पाँच छः पढ़ लिए हैं, पाँच छः मोर। टेंथ पॉइंट इसका लास्ट देख लीजिए, <clears throat> उसके बाद इसको जो है इसका नेक्स्ट पेज पे टेंथ पॉइंट थ्री फिफ्टी के ऊपर। The date of the completion of the review under clause two or clause three A as the case may be shall be the date of the submission of report to the Prime Minister under section of under section 8 of the 13th schedule, and a notice of such date shall be published by the Election Commission in the Gazette. जी, जो कह रहा है <clears throat> जिस दिन ये रिव्यू कंप्लीट होगा, लाइक ये जो आपने हल्का बंदियों के हवाले से या इलेक्शंस के जो मामलात हैं, चाहे वो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव से जुड़े हैं या वो लेजिस्लेटिव असेंबली से, वो कहते हैं उस हवाले से जो आपका रिव्यू है जब कंप्लीट हो जाएगा तो आप जो समरी है या अपने <clears throat> तमाम जो रिव्यू है उसको प्राइम मिनिस्टर के आ, उसको प्राइम मिनिस्टर के हवाले करेंगे, उनको सबमिट करवाएंगे। कहते हैं वो जो डेट है वो आपकी आ, उस जो गैजेट है, जो जरीदा है, जरीदे जो है इलेक्शन कमीशन के, उसके अंदर जो है वो आप पब्लिश करेंगे उस डेट को। ठीक है। <clears throat> आगे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इलेक्शन कमीशन। अच्छा, जब <clears throat> कॉन्स्टिट्यूशन इलेक्शन कमीशन का थ्री फिफ्टी पेज पे ही बच्चों नीचे one fourteen. The Election Commission shall be appointed by Yang di Pertuan Agong after consultation with the Conference of Rulers and shall consist of chairman, deputy chairman and five other members. Very easy, ये कोई मुश्किल बात नहीं है, <clears throat> ये हमने पहले पढ़ा भी हुआ, उसी से रिलेटेड है ये। कहते हैं जी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ मलेशिया का <clears throat> इलेक्शन कमीशन के पास जो उसको सबसे पहले फॉर्मिंग उसकी बता रहा है। कहता है इलेक्शन कमीशन का जो <clears throat> इलेक्शन कमीशन को अपॉइंट करता है किसके पास इख्तियारात होते हैं? किंग के पास, एगोंग के पास, नॉट नेगेरे के पास। ठीक है, नेगेरी जो है वो वैसे सरबरा ज़रूर है, लेकिन इलेक्शन कमीशन के हवाले से जो इख्तियारात हैं वो किसके पास होंगे? यांग डी पटोन अगोंग के पास, जो पूरा ओवरऑल किंग। और उसके बाद वो कहते हैं कंसल्टेशन ऑफ आपकी जो कॉन्फ्रेंस ऑफ रूलर्स से मशवरे के बाद इस पे चेयरमैन, इसका deputy chairman and five other members जो है उसकी एक कबीना है इसका, ये जो सारा इलेक्शन कमीशन के जो मेंबरान के हवाले से। आगे क्या कह रहा है, two point in appointing member of the Election Commission, the Yang di Pertuan Agong shall have regard the importance of securing an election commission which enjoy public confidence. जी कहते हैं कि <coughs> जब किंग है अपने उन मेम्बरान की जो है वो इलेक्शन कमीशन के हवाले से उनकी जो है वो उनको अपॉइंट कर रहा होगा तो इस चीज़ का वो ज़रूर ध्यान रखेगा कि जो इलेक्शन कमीशन के जो मेम्बरान हैं या चेयरमैन है या डिप्टी चेयरमैन जो भी उसके उसके साथ एफिलिएटेड लोग हैं, वो लोगों की, उनका, लोगों का कॉन्फिडेंस उनको हो। ऐसा ना हो कि वो अनपॉपुलर लोग हों या किसी अनएथिकल एक्टिविटी के अंदर इन्वॉल्व हो या उनके ऊपर पहले से कोई ऐसे करप्शन के या ओवरऑल किसी की फेवरेट फेवरेटिज्म या नेपोटिज्म जिसको बोलते हैं उसके कोई आ, उसका हो या किसी पार्टी की तरफ उसका इंक्लिनेशन हो ज़्यादा, तो पहले से ही जो मेम्बरान होंगे उनको पब्लिक कॉन्फिडेंस जो है वो जीतना ज़रूरी होगा, यानी कि लोग चाहे दूसरी पार्टीज़ हैं या लोग हैं उसके ऊपर एतमाद करें, यूनानिमसली लोग उसके साथ जो है वो मुत्तफ़िका तौर पे उनकी जो मेम्बरान की जो अपॉइंटमेंट है उनके ऊपर जो है वो एग्री हो, लाइक इस चीज़ का थोड़ा सा ख्याल किया जाएगा। पॉइंट नंबर थ्री है, A member of the Election Commission shall cease to hold office on attaining the age of 66 year or no or on becoming disqualified under clause 4 and may at any time resign his office by writing under his hand addressed to the Yang di Pertuan Agong, but shall not be removed from office except on the like grounds and is the like manner as a judge or the federal court. अच्छा जी, अब वो क्या कह रहा है, कह रहा है इलेक्शन कमीशन, इलेक्शन कमीशन के जो मेंबर होंगे <clears throat> वो कहते हैं कि 66 ईयर्स से अगर वो अबव हो जाते हैं, 66 ईयर के हो जाते हैं, तो उनके पास जो इख्तियारात हैं, उनके जो उनके पास जो पावर्स हैं वो कहता है सीज कर ली जाएंगी, लाइक वो जो है वो कह लें कि रिटायरमेंट की तरफ जाएंगे या सर्विसेज जो है और प्रोवाइड नहीं कर सकते, वो अपनी ऑफिस को छोड़ देंगे, अपनी सर्विसेज को सीज कर देंगे और डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। और on becoming disqualified under clause 4 and may at any time, और जी कहते हैं किसी टाइम ये क्लॉज 4 के तहत वो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे 66 के बाद, और वो किसी भी टाइम जब वो चाहे रिटर्न देने की तहरीर के बाद वो रिज़ाइन भी जो है वो कर सकते हैं। आपके पास यांग डी पटोन के पास ये इख्तियारात है कि उनको रिमूव कर सकते हैं, बट एक चीज़ का ध्यान रखना, इस बात पे आप उनको रिमूव नहीं कर सकते, लाइक कि अगर आपको आ, उन, उनकी कोई लाइकिंग या डिसलाइकिंग की बेस के ऊपर आप उनको रिमूव कर दें कि मुझे बंदा पसंद नहीं है या इसके साथ मेरा कोई और ताल्लुक है या इसने मेरे साथ ऐसा किया था, किसी ऐसी बेस के ऊपर आप उसको डिस्क्वालीफाई नहीं कर सकते। हाँ, जैसे मैंने बताया अभी इख्तियार ज़रूर है कि आप उसको डिस्क्वालीफाई कर सकते हैं, ये भी किंग के पास, लेकिन आप उसको किसी लाइकिंग या डिसलाइकिंग की बिना के ऊपर जो है उसको आ, उसको जो है वो आप नहीं उतार सकते उसके अहदे से। जी पॉइंट नंबर फोर है Notwithstanding anything in clause 3, the Yang di Pertuan Agong shall be ordered by order removed from office any member of the election commission if such member. जी कहते हैं कि जब चाहे वो किसी भी मेंबर को इलेक्शन कमीशन के उसको रिमूव कर सकते हैं उसको फायर कर सकते हैं अपनी उस जॉब से। लेकिन कौन कौन सी रीजंस हो सकती हैं जिस वजह से वो मेनली उसको फायर कर सकते हैं उस ऑफिस से? वो है जी सबसे पहले is an undischarged bankrupt ji like कह रहा है कि अनडिस्चार्ज होता है किसी uh, काम से वो बरी ना हुआ हो बैंकरप्ट है बैंकरप्ट हो ठीक है या डिस्चार्ज ना हो कोई किसी भी केस के उसके ऊपर हो या कोई वैसे बंद हो या किसी भी लिहाज से उसके ऊपर कोई केस चल रहा हो बैंकरप्ट हो दिवालिया जिसको बोलते हैं वो हो तो आप उसको जो है वो फायर कर सकते हैं निकाल सकते हैं कोई भी मेंबर इंक्लूडिंग इसमें चेयरमैन डिप्टी चेयरमैन और, और पांच मेंबरान ठीक है। नेक्स्ट भी है engage in any paid office or employment outside the duties of his office जी कोई भी काम कर रहा हो अपने इस पेज नंबर बेटा 350 है उसका एंड एंड पार्ट ऑफ 350 का। 350 की लास्ट लाइन है टाइम से आया करें फिर पता चल जाया करें आपको। 350 का last B point engage in any paid office कहते हैं जी किसी भी ऐसी ऑफिस के साथ दफ्तर के साथ कोई एम्प्लॉयमेंट ऐसी ना वो कर रहा हो जिससे जो है वो उसको कोई इंसेंटिव्स मिल रहे हो कोई सैलरी मिल रही हो अपने जो सर्विसेज के अलावा वो कोई और काम ना कर रहा हो लाइक इलेक्शन कमीशन का अगर वो मेंबर है उसके अलावा कोई ऐसी जॉब ना कर रहा हो आ, कोई ऐसी ड्यूटी ना कर रहा हो किसी भी ऑफिस में कोई ऐसी सर्विसेज अंजाम ना दे रहा हो जिससे उसको कोई फ़ायदा हासिल हो सके कोई इंसेंटिव ले रहा हो या किसी और के साथ इंगेज भी नहीं होना चाहिए किसी भी दफ्तर के साथ किसी भी लिहाज से अगर वो कहता है मैं सैलरी नहीं लेता या नहीं लेता फिर भी नहीं होना चाहिए। जो हम लोगों ने पहले भी स्टडी किया था कि आप किसी ऑफिस के साथ अगर थ्री मंथ से ज़्यादा होते हैं एफिलिएटेड अगर आप मेंबर बनते हैं रिप्रेजेंटेटिव के सारा हम लोगों ने डिस्कस किया था तो आपको जो है डिस्qualify कर दिया जाएगा। ये तमाम वही बातें दोबारा हैं इधर सारी इलेक्शन कमीशन के मेम्बरान के हवाले से भी कि अगर आप आगे पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा। ये पेज नंबर आगे है जी थ्री फिफ्टी टू।
या कहते हैं is a member of either house of parliament or of the legislative assembly of state. जी, या तो या मेंबर हो अगर हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव का या लेजिस्लेटिव असेंबली का, यहाँ से भी उसको जो है वो अगर वो है भी तो उसको यहाँ से गिव अप करके छोड़कर अपना इस्तीफ़ा देने के बाद आप उधर जो है ज्वाइन कर सकता है। एक टाइम पे वो ऐसे नहीं हो सकता कि इलेक्शन कमीशन का भी वो मेंबर हो या चेयरमैन हो या डिप्टी चेयरमैन हो, साथ हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव या लेजिस्लेटिव असेंबली का भी जो है वो मेंबर हो, ऐसा नहीं हो सकता। जी, फोर्थ पॉइंट इसका है 352 पेज के ऊपर। In addition to any disqualification provided under clause 4, the chairman of the Election Commission shall be disqualified for holding such office if after 3 months of his appointment to such office or at any time thereafter he is or become a member of any board of director or board of management or an officer or employee or engaged in the affair of business of any organization or body, whether corporate or otherwise, or any commercial, industrial or other un- undertaking, whether or not he receive any remuneration, reward, profit or benefit from it. अच्छा जी, अब वो क्या कह रहा है जी, कहते हैं कि अब मैंने जो आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया कि इसमें वो चीज़ें भी शामिल है जो हम लोगों ने पहले पढ़ा था कि अगर कोई बंदा थ्री मंथ से ज़्यादा अपनी किसी भी एक्टिविटी को के साथ एंगेज रहता है, इस इसके अलावा, इस जॉब के अलावा इलेक्शन कमीशन की जो उसका चेयरमैन है या डिप्टी चेयरमैन है, इस जॉब के अलावा अगर कोई भी वो एक्टिविटी करता है, कहीं भी जगह पे वो अपॉइंट है, कहीं का भी वो मेंबर है, चाहे वो <clears throat> कहीं भी एम्प्लॉई है या वो कॉर्पोरेट बिजनेस कर रहा है या कमर्शियल इंडस्ट्रियल एनीथिंग, अगर वो कहीं भी इंगेज है तो उसको जो है वो गिव अप करना पड़ेगा। अदरवाइज अगर वो थ्री मंथ से भी ज़्यादा उस एक्टिविटी के साथ इंगेज रहता है, उस एक्टिविटी को कंटिन्यू करता है, तो he will be disqualified from his job और इसके पास इख्तियारात है कि इनके पास उसको जो है वो डिस्क्वालीफाई कर सकते हैं इस बेस के ऊपर, इन वजूहात की बिना पे, ठीक है। Provided that such disqualification shall not apply where such organization or body carries or any welfare or volunteer work on objective beneficial to the community to any part thereof for any other work on objective of charitable or social nature, and the member does not receive any remuneration, reward, profit or benefit from it. जी, वही पुरानी बात कि कोई भी जो डिस्क्वालिफिकेशन है, कहता है इसके ऊपर, इन चीज़ों के ऊपर लागू नहीं होती अगर वो ऐसी वो एक्टिविटी करे जिससे मुआशरे की कोई बेहतरी का आ, कोई समा बन सकता है या आप कह लें कोई वॉलंटियर वर्क या चैरिटेबल कोई एक्टिविटी वो कर रहा है तो उस हवाले से वो कहते हैं कि उनके ऊपर जो है ये रूल जो है वो लागू नहीं होगा। कोई भी बेनिफिट दे रहा है कम्युनिटी को या कोई ऐसा काम कर रहा है जिससे आप देख सकते हैं कि जो सोसाइटी है या सोशल इश्यूज हैं या सोशल प्रॉब्लम्स हैं उनको जो है वो उनमें बेहतरी आ रही है या इससे उसको कोई पर्सनल कोई किसी किस्म का इंसेंटिव नहीं है जस्ट वो चैरिटेबल वर्क है और इससे मुआशरे में भी बेहतरी आ रही तो आप वो कर सकते हैं। ठीक है सुनैन, ठीक है। ओके। जी उसी नंबर पे ठीक है। ओके ओके thanks. जी स्टूडेंट्स इसमें अब कोई डिफिकल्ट बात नहीं है वो उस <clears throat> उससे मिलता जुलता ये पॉइंट्स है सारे इलेक्शन कमीशन और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव वगैरह से। Parliament shall by law provide for the remuneration of member of the Election Commission and the remuneration so provide shall be charged on the consolidated. जी कहते हैं पार्लियामेंट शैल बाय लॉ कहता है जो उनकी आ, ये जो उजरत वगैरह जो तनख्वाहें वगैरह जो भी मामलात हैं इंसेंटिव्स जो भी इनको मिलते हैं <clears throat> bonus या आप कह लें इंक्रीमेंट्स यानी रिम्यूनरेशन कोई भी किसी किस्म की कोई उजरत कोई इनको बोनस कोई तनख्वाहें सैलरी वो तमाम की तमाम जो इलेक्शन कमीशन के जो मेम्बरान हैं या चेयरमैन है वो उनको कहाँ से दी जाएगी? जो कंसोलिडेटेड फंड से दिया जाएगा जो कंसोलिडेटेड फंड हमने बड़ा डिटेल में पढ़ा था कि what is consolidated funds कौन कौन से कंसोलिडेटेड फंड होते हैं और कहाँ किस किस एक्टिविटीज़ के लिए कंसोलिडेटेड फंड से जो है पेमेंट कर सकते हैं तमाम चीज़ें। तो ये वो कह रहा है कि जो उनकी तनख्वाहें इनकी रेम्यूनरेशन जो इनकी उजरत है इनके जो अखराजात हैं इनकी जो सैलरी है वो तमाम की तमाम जो है वो कंसोलिडेटेड फंड से जो है वो पे की जाएगी। बस ठीक है यहाँ तक इसको करें आगे क्या कह रहा है ये?
जी आगे पॉइंट नंबर सिक्स में इसकी कह रहे हैं कि आगे पेज पे 354 में कहता है कि the remuneration and other terms of office of member of the Election Commission not be altered to his disadvantage after his appointment. जी कहते हैं किसी किस्म की जो आ, जब आप इसको अपॉइंट कर देंगे तो उसके बाद आप किसी किस्म की भी उसकी जो अपॉइंटमेंट के हवाले से उस उसमें चेंज नहीं कर सकते किसी लिहाज से भी उसको कि जो है उसकी उसका टनेयोर, उसका टाइम पीरियड या उसकी जो सैलरी, उसकी जो उजरत, जो भी इंसेंटिव्स उसके हैं, आप उसको ऑल्टर नहीं कर सकते, उसको चेंज नहीं कर सकते आफ्टर अपॉइंटमेंट कि उसकी टनेयोर को कम कर दें या उसके ऊपर कुछ स्पेशल आप उसके ऊपर क्लॉज के तहत उसको कोई आप उसकी सैलरी को कम कर दें या ज़्यादा कर दें या उसको कोई स्पेशल इंसेंटिव देना शुरू कर दें, ऐसी चीज़ें कोई ऑल्ट्रेशन नहीं करेगी, अलाउड नहीं है, ठीक है। किसी किस्म की भी आफ्टर आफ्टर बिफोर आप कर सकते हैं अगर कोई ऐसी मामलात हैं वो मुत्तफ़िका तौर पे, लेकिन आफ्टर जब उसने ऑफिस को कर लिया है, संभाल लिया है, देन सर्विसेज प्रोवाइड करना शुरू कर देना आप नहीं उसको कर सकते। आगे पॉइंट नंबर सेवन है जी, where during any period the chairman of the Election Commission has been granted leave of absence by the Yang di-Pertuan Agong or is unstable owing to his absence for the Federation, illness or any other causes to discharge his function, the deputy chairman shall discharge the functions of the chairman during that period, and if the deputy chairman is also absent or unable to discharge such function, a member of the Election Commission may be appointed by the Yang di-Pertuan Agong to discharge the function of the chairman during that period. जी एक सेकंड, एक मिनट जी, हाँ जी। अच्छा, अब वो क्या कह रहा है जी कि कोई भी कहता है अगर for example chairman Election Commission किसी भी वजह से कोई छुट्टी लेकर गया है या एब्सेंस है किसी रीज़न की वजह से, बीमार है या वैसे अपने हॉलीडेज पे गए हैं या किसी <laughs> और वजह से जो है उनको कोई प्रॉब्लम है, तो आ, उनकी एब्सेंस में जो डिप्टी चेयरमैन होगा वो लीड करेंगे। अगर उस टेन्योर के अंदर डिप्टी चेयरमैन साहब को भी कोई प्रॉब्लम पड़ जाता है तो कोई मसला हो जाता है, देन यांग डी पटोन अगोंग जो है किसी भी जो मेंबर है इलेक्शन कमीशन, कोई भी जो मेंबर है उसको भी जो है वो सर्विसेज दे सकता है, उसको भी वो डेजिग्नेट कर सकता है, वो डेजिग्नेशन दे सकता है ताकि जो सर्विसेज जो फंक्शंस हैं इलेक्शन कमीशन के उनको कोई हर्ज ना हो और वो कंटिन्यू रह सकें। ये ये यंग डी परटुआन अगोंग के पास जो है वो पावर्स हैं कि वो चेंज कर सकते हैं जब चाहे, जब उसका दिल चाहे वो सर्विसेज जो है वो किसी दूसरे मेंबर को दे सकता है इन रीजंस की बेस के ऊपर, अगर एबसेंट होता है या किसी भी वजह से बीमार या कोई प्रॉब्लम होता है। जी बच्चों को समझ आ रहा है, हम लोग ये इसके 200 पेजेस पढ़ चुके हैं। मुझे लगता है पीछे से आप फारिग तो नहीं है, लफ्ज़ भी ना आता हो आप लोगों को। मैंने कहा था मैं आपसे कुछ थोड़ा सा पीछे से सुनूंगा तो आप लोग उस दिन कोई बच्चा आया ही नहीं, सबने छुट्टी कर ली। तो बेटा साथ साथ पढ़ते नहीं, अगर कुछ समझ नहीं आ रहा तो मुझसे पूछते रहें। थोड़ा सा मैंने उस दिन भी बताया था, थोड़ा सा ये इनका असल में वर्ड टू वर्ड इसका तर्जुमा करना होता है, तो इस वजह से जो है थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, आपके लिए भी होगा। तो इस वजह से जो है ये वो चीज़ें नहीं कि हम थ्योरी पढ़ें जिसको मैं थोड़ा सा एग्जैजुरेट भी कर सकता हूँ, मतलब कि अपने अल्फाज में एक्सप्लेन कर सकता हूँ। ये वही वर्ड्स हैं, इनको सेम टू सेम वैसे ही ट्रांसलेट करना पड़ता है जो इधर लिखा हुआ है। <clears throat> तो क्योंकि वो चेंज नहीं कर सकते आप। दूसरे थोड़ी सी इसकी ट्रांसलेशन भी जो है वो कॉम्प्लिकेटेड सी होती है, कॉम्प्लेक्स होती है समझने में। तो अगर फिर भी आपको कोई मसला है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं दोबारा, ताकि साथ साथ कुछ थोड़ा थोड़ा पढ़ते जाएं ताकि आपको एंड पे मसला ना हो। अगर बिल्कुल आप एंड पे पढ़ने की कोशिश करेंगे तो ये सब भूल जाएगा, ज़ीरो पे हो जाएंगे आप, बिल्कुल जैसे कुछ पढ़ा ही नहीं। तो कोशिश करें भी इंशाल्लाह ये हमारा और दो चार पाँच सात लेक्चर में मैंने इसको ख़त्म कर देना कॉन्स्टिट्यूशन को। ये सबसे कॉम्प्लिकेटेड और लेंथी सा और कह लें बोरिंग कॉन्स्टिट्यूशन था जिसको हम लोगों ने ख़त्म कर लेना है। तो उसके बाद और ये देखिए आप माशाल्लाह दो सौ ढाई सौ पेजेस का ये कॉन्स्टिट्यूशन है। तो इसको कुछ ना कुछ इसमें से पढ़ें, जो समझ नहीं आता उसको निशान लगाएं, कुछ पूछें अगले दिन मैं आपको एक्सप्लेन करूं ताकि जो है वो इसको करें। इसके इंशाल्लाह इसके बाद इसके कुछ क्लॉजेस भी हम लोगों ने पढ़ने हैं, ये भी ख़त्म हो जाएगा कुछ पाँच सात आठ दस दिनों में। उसके बाद फिर इसके जो कुछ क्लॉजेज इंपॉर्टेंट जो क्लॉजेज हैं, इसकी शिकें जो है आर्टिकल्स की, को पंद्रह बीस पच्चीस तीस मैं उनको टिक करूँगा आपके लिए। आ, उसको फिर उनको भी एक दफ़ा कर पढ़ेंगे ताकि कुछ क्लॉजेज भी आपको याद हों। कुछ आर्टिकल फलां क्या कहते हैं और ये क्या कहता है, आर्टिकल ए क्या कहता है, आर्टिकल टेन क्या कहता है, आर्टिकल टू क्या कहता है, क्लॉज फोर क्या कहती है, इस तरह की जो इंपॉर्टेंट क्लॉजेज हैं वो हम लोग करेंगे ताकि आपको कुछ ना कुछ थोड़ा सा बेहतरी हो जाए। बाकी बच्चे जब तक आप खुद नहीं इसको पढ़ेंगे तो आपको कुछ नहीं आएगा, ये बात याद रखिएगा। चलें इसको यहाँ पे वाइंड अप करते हैं, इसको ब्रेक लगाते हैं। इंशाल्लाह कल नेक्स्ट को कंटिन्यू करेंगे। अगर कोई प्रॉब्लम है जो आज पढ़ा है तो इसके हवाले से आप मुझसे पूछ लें, कोई क्वेश्चन को समझ नहीं आया, कोई बात पूछने वाली है तो you can ask me any question regarding this topic.
जी आज जो प्रेजेंट स्टूडेंट्स हैं वो हुसनैन अहमद, आप मुझे मैसेज में लिखते जाएं, यस सर। हुसनैन, हमजा नज़ीर, शमूना, मुनज़्ज़ा, नताशा, अमीर हमजा। जी स्टूडेंट्स, एनी क्वेश्चन मुझे मैसेज में लिख के बताएं, इस टॉपिक के हवाले से कोई बात आपने पूछनी, कोई समझनी, जल्दी जल्दी मुझे बताएं, देन फिर हम आगे देखें। हरे आप अगर नहीं है तो it's okay. Okay Aamir Hamza, time से क्लास लिया करो और अपने बाकी फेलोज को भी आप बोला करें क्लास लिया करें बच्चों। ओके ठीक है अमीर हमजा। अच्छा बच्चों, आपको ये ट्वेंटी फाइव से ऑफ तो नहीं हो रहा ना? आप लोगों ने लेक्चर्स लेनी, क्या कुछ है इन्फॉर्मेशन या नहीं आप लोगों को भी? क्योंकि कॉलेज की तरफ से तो मेरा नहीं ख्याल अभी कोई डायरेक्शन हमें आई हैं। आपकी जो वज़ीर था, आपका जो ये एजुकेशन मिनिस्टर है, मतलब इसने शायद कुछ इन्फॉर्म किया था। मुझे तो अभी भी टेंशन हो रही है, I don't know, शायद हाँ जी, अभी तक तो ये इन्फॉर्मेशन है कि क्लासेस जो है वो हो, होंगी। ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है क्लासेस ऑफ होंगी। जी विंटर वेकेशन की वजह से आपका जो मिनिस्टर थे उन्होंने कहा था कि विंटर वेकेशन की वजह से, लेकिन अभी तक कॉलेज की तरफ से हमें, एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से हमें कोई जो है वो इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो इसलिए अपने पास से ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है। क्लासेस आपकी होंगी इंशाल्लाह। और जी बिल्कुल ऐसे ही है, वेकेशंस में ही आप लोग ऑलरेडी हैं, घर बैठे हुए हैं, ये वेकेशंस ही हैं, तो इसमें अगर दो घंटे के लिए आपको इंगेज किया जाता है तो ये अच्छी एक एक्टिविटी है, तो इस एक्टिविटी को बरकरार रखना चाहिए। जी जी चलें, बेहतर हो, अल्लाह में बेहतर करें। मुझे तो हालात देखें, अल्लाह करे ठीक ही हों, आगे एक्सटेंशन ना हो आपकी वोकेशंस के अंदर भी, लेकिन अभी यूरोप के तो हालात ज़्यादा ख़राब है, हमारे तो फिर कुछ बेहतर है। देखें अभी जो ग्राफ है थोड़ा सा नीचे आया है डेथ्स का भी, और ये जो आपकी ओवरऑल लोगों को जो लगने की जो शरह है वो भी, उसका ग्राफ भी जो है वो पॉइंट फाइव जो है वो नीचे को आ रहा है, एक डेढ़ पॉइंट नीचे आया है। होपफुली बेहतरी की तरफ अल्लाह करे जाए। थर्टी दिसंबर को दोबारा से मेरे ख्याल में कोई मीटिंग शीटिंग है इनकी, जिसमें एक तो आपकी एजुकेशन पॉलिसी जो नई आई है उस हवाले से डिस्कशन की जाएगी। शायद आप लोगों को नहीं पता, आपकी एजुकेशन पॉलिसी भी नहीं है, उस पर काफ़ी चेंजिंग भी उसमें की गई है, आपकी एजुकेशन पॉलिसी है, तो <clears throat> उस हवाले से फिर देखें थर्टी दिसंबर में क्या फैसला लिया जाता है। चलिए स्टूडेंट्स ठीक है, अपना ख्याल रखिएगा। कल इसी टाइम हमारी क्लास होगी, इसको इंशाल्लाह आगे कंटिन्यू करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़।